वाइगर जी का खाल्सा वाइगर जी की फते प्यारे दोस्तों मैं आपका साथी इंदर जी सिंग आज दो मुद्दों पर मैं आप से चर्चा करने के लिए आया हम आप सभी भली बाती परिशित हैं सरकार चाहे वो किंद्र की हो जा राज्ये की हो दोनों को चलाने वाले आईएस अधिकारी होते हैं बिच्चोली होते हैं और हमारे चुने हुए परतिनिदी होते हैं मेरे शब्द कुछ कड़वे उन लोगों को लग सकते हैं जो इन शब्दों से कहीं न कहीं समंदित होंगे अगर कोई समंदित नहीं है किसी को बिच्चोली की ज़रूरत नहीं है तो मेरी शब्द का वो बुरा अर्थ नहीं निकालेगा अभी आपने देखा आएक आडर आज आया हाई स्क्योर्टी नंबर प्लेट का बहुत से लोगों कोई जानकरी नहीं कि हाई स्क्योर्टी जो नंबर प्लेट है वो जिस पर शेर का निशान मना आता है जो कि नई गाड़ियों में लगकर आई है और पुरानी गाड़ियों में नहीं थी यह नई गाड़ियों दिली से बहार की थी उनमें भी काफी गाड़ियों में नहीं था हर आदमी का कारे करने का अपना तरीका होता है हम लोग भी परियास करते हैं हमने सरकार से एक ही बात मानी थी पैनिक बटन के उपर आप सभी को जानकारी होगी 14 अपरेल 2018 को हमने बुराडी के अंदर एक प्रोटेस्ट किया था और उसकी देन थी कि पैनिक बटन आपका ये ब प्राप्त कि एक साल हमें जीत पराप्त करने में लगा हमेशाहे यह कह रहा है प्रिवेंच पंचायद का कि जो भी नियम सविकार क्यों करें ऐसा तो नहीं होता ना आज को नौकरी नहीं निकलती है तो उस पर लिखा जाता है कि आपको इतना स्केल मिलेगा यह जे सुविधाएं मिलेंगे अमेंट्मेंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट दूसरे पर आशित क्यों रहते हों कि आपको नहीं लगता कि कुछ भी नया नहीं होना चाहिए हम लोग ने प्रयास किया हमने पैनिक बटन को रुखवाया हमने जीपियस को रुखवाया और आज आपके सभी के सयोग से 27 अक्टूबर को जो हमने प्रदर्शन किया उसमें बात करी और उस बात का रिजल्ट आप लोगों के पास शने शने पहुंच रहा आएसा ऐसा पहुंच भी रहा है लोग बोलें कि बैसाब कोड़ का फैसला आया है सरकार का फैसला आया है फुलां का फैसला आया है 27 अक्टूबर को जो बाते हमने की थी प्रधान मंतरी मिला था केंद्रिय मंत्री के निजी सच्वी द्वारा उसने कहा था कि आपके चलान नहीं भरे जाएंगे यह बात आप से मैंने कही थी आप सभी लोग इस बात से सैमत होगे आज वहीं परिवेंट पंचायत की जीत है आप लोग चेक करके देखिए आपका कोई भी हजार का दो हजार का चलान नजर आ रहा है कि आपको जो थोड़ा बच गया है न यह भी माफ हो जाए थोड़ा धीरे धीरेज रखिया आप लोग वनाल्टी की बात आप लोग करते हैं पनल्टी का हमने आप लोगों से वादा किया था कि हम माफ कराके रखेंगे वह हमने करवा दी है आप सभी के सहयोग से करवा यह भी कारे करता हूं आप सभी के सहयोग से करता हम ब्रेस्पत्वार या शुक्रवारत को इसका आदेश आपकी जो सक्रीन है जहां पर भरते हैं वहां पर आपको नजर आजाएगा संगठर में ताकत क्या है यह आप अगर बारीकी से हमारी सारी वीडियो सुने तो आपको समझ में आजाएगा मैं अभी लोगों से मिलता हूं तो लोग कहते हैं जी वाइस आप ट्रांसपोर्ट क्या है डीडी न्यूज हिंदी क्या है प्रिवेंट पंचायत क्या हम लोग जानते नहीं यह हमारी कमी है हमारा फेलियर है कि हम इस किसी वीडियो को आगे नहीं भेजते अगर हम यह वीडियो आगे भेजें तो आपको नहीं लगता कि इसका फैदा किसी को होगा हमारे भाई को तो हो हमारे भाई जो इसका फैदा उठा पाएंगे आग जिनको नहीं घ्यान था कि पर अल्टी नहीं भरने उने भर दिया आदमी इसको रिजिस्टर नहीं करेगा तो आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर पाएगा अब इस शब्द का माइना बदल जाता है यहां लोग साथ की बजाए सवाल आत्मक आ जाते हैं कोश्चिनिंग आ जाते हैं भाई मैं नहीं भरूँगा तो क्या मेरे पेनल्टी आप भर दोगे मुझे बात बताएं जब जुर्माने आप भर रहे थे मैंने का रुख जाओ तब देशी भाषा में बोलू फटी पड़ी थी तब किसी ने निका कि दो लाग भर दू मैं तब वो बात मेरी जान मुझकर कि अब हम जाएं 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 कि अभी घंटा पहले मेरी बात चीछी रोकार की कि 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 मंत्री ने हमें आशवाषन दिया है कि हमने खत्म करदिया है क्यों नहीं हुपाई कश टेक्निकल इशू थे वह बरस्त्त सबिट्रौप्ة खत्म हो जाएंगे हमने त Federal कall पुराडी चाड़े पर नहीं लग रहा आप मेरा जो सवाल है आप लोगों से वह यह है आप लोग गाड़ी पास करने जा रहे हैं बार करें कि बुराडी जाते हैं आप लोग कि एप सपिल्वेड करणेर का जो है यह ले रहे हर बार भार मे अ चुर्साम करें ले हूं Pep और दिल्ली सरकार की बसे और क्लस्टर बसे कोई भी स्पीड पर नहीं चलती उनमें तो गवर्नर हाई नहीं एक राज्जे में दो नियम नहीं हो सकते परंतु हमारे मित्र संगठित नहीं है हम लोग रोज प्रयास करते हैं कि भाई आप लोग यूटूब चैनल को वाई को भेज़ेंं जिससे उनको भी आवेरनस आया उनको भी जानकारी मिलती रहा लेकिन कोई नहीं सुनना चाहता है आजना करते ही आज आपको जानकारी होगी आप सभीके पर्यास से जो फिटनस की फीस लगती है वो माफ हो रखी की नहीं हो रखी है। फिटनस की फिस नहीं लगती आप 1500 रुपए एक साल की पार्किंग देके आते हैं जो की 1530,000 पर हम एम सब्सक्राइब का दे जाते हैं 25 और पैसे 30,000 पर तक हम गवर्नर का सर्टिफिकर्ट लेने का एक कागज का टुकडा लेने का मात्र एक टुकडा ले लिया उसके आमने 2530 पर दे दी तीन हमने दे दिये फीश के पार्किंग के जो हमें कभी मिलती नहीं है तीन हजार दे दिया हमने यह 25 देदी स्प्रिट को अब उसके बाद क्या आ गया कलर कोटेड प्लेट आ गए मेरे मित्रो रोज कुछ ना कुछ आता रहेगा लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं आप परि जीरो करवाने जा रहे हैं अभी 100 पर आए ना अभी आपके मैसेज जो आते हैं 100 पर क्याते हैं चार एर के नहीं आते न यह जानकर है आप लोगों को यह परिभेन पंचायत की करणाम यह कारणाम है जो सारा इतना करके दिया है आप लोग की मेहनत है लेकिन मैं फिर पुने है आप लोगों से निवेदन करना चाहूंगा आप लोग सकों पैसे लिए करें अन्यता कोई बीना करहें मैं किसी के पैसे देने वाला नहीं लेकिन सब अगर एक हो जाएंगे तो हम लोग इसको हटवा सकते हैं या माफ परा सकते हैं हाइज स्टीकर लगाना है हमने परिवहन पंचाय स्टीकर मुस्त देगी पैसा नहीं लेने कोई भी अपने पैसे से लगवा के आपको बाढ़ देंगे तो इतनी बात के लिए आप लोग व्याकूल है सबको पता कालि-पिलि गाड़ी cng पैक्र मम बना करते हैं तो दोस्तों थोड़ा सा प्रियास आप करें वीडियो को ज़्यादा से ज्यादा करें ज्यादा से ज्यादा कूँ बताएं कि यहां पर परिवेश्ट पंचायत जो कारे रही है वह आपके हित के मेरे हित के सब के हित में अगर मैं यह कहूं कि अकेला मैं अपनी गाड़ी के लिए प्रेल्टी माफ करा लूँ तो यह संभव नहीं है सब के लिए हो जाएगी हम सबका परियास करेंगे तो आशा करता हूं मेरी बातों से सहमत होंगे आप लोग फाइन भी ना भरें प्रेल्टी भ हो ना वहां पर देखतों कैसे चलान करता आपको यह ताकत आप में भी होनी चाहिए आप भी कहें मैं टैक्सी अनौर हूं मेरी कुछ टैक्सी का चलान करके दिखाया मैं महां पहुंचूगा जब सभी इंद्रजीत बन जाएंगे जब सभी अपने स्वावी में से जिएंग दिख में आप मेरे हर सुक दुख में शामिल हों यह मेरा मानना है प्रिवहन पंचायत पूरे भारत वर्श का एक परिवार हो परिवहन आयोग काम गठन कर पाएं जिससे किसी चालक के उपर कोई कस्ट ना आपके किसी भी हमारे प्रिवहन जगह से जड़े आदमी का पर कस कराएं इसी प्रकार आगे बहुत सी चीज़ें माफ करा सकते हैं फैसला दोस्तों आपका है धन्यवाद